आज हम डिस्कस करने वाले हैं 16 june के लिए Nifty और bank Nifty में आपको कहां पर बाय करना चाहिए, कहां पर सेल करना चाहिए और कौन सी रेंज में आपको वेट करना है, कुछ नहीं करना है। पर उसके पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि जैसे कि मैंने बोला था कि गुरुवार मतलब कि एक्सपायरी के दिन आपको दोनों में बहुत बड़ा टारगेट मिलने वाला है, पर आप ये रेंज का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जिसने भी वीडियो देखा होगा उसको बहुत अच्छा ट्रेड मिला होगा Nifty और bank Nifty में। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ऊपर छोटा सा ट्रेड मिला था, पर यहाँ नीचे आने के बाद Nifty में यहाँ से लेकर सीधा इतना ट्रेड मिला था, मतलब कि आराम से हम देखें तो 50 पॉइंट का यहाँ पर ट्रेड मिला था। इन द मनी में देखें तो आपको 25 टू 30 पॉइंट तो आपको मिला ही है। और bank Nifty में यहाँ पर देखें तो bank Nifty की तो बहुत बड़े टारगेट में यहाँ पर हम बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैंने बोला था कि ये लाइन के नीचे, मतलब कि जो नीचे वाली रेड लाइन है उसके नीचे आने के बाद 43922 के नीचे आने के बाद आप बहुत बड़े बियरिश टारगेट के लिए जा सकते हो। और यहाँ पर आप देख लीजिए कितना बड़ा टारगेट आपको मिला था। और मैंने आपको स्टॉप लॉस भी बोला था कि जो बीच में ब्लू लाइन है वो आप स्टॉप लॉस ले लीजिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए, मैंने पूरा तो नहीं खींचा है, यहाँ पर स्केल सिर्फ यहाँ तक ही खींचा है। 453 दिखा रहा है, मतलब कि आराम से आप इन द मनी में देखें तो 225 से लेकर आप 230 पॉइंट तो आराम से आपको इन द मनी में मिलते हैं। और स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस यहां से देखिए कितना होता है, सिर्फ यहां पर आपको स्टॉप लॉस रखता था, मतलब कि यहां पर 100 दिखा रहा है तो इन द मनी में आप इसके आधे कर लीजिए तो 50 टू 55 सिर्फ यहां पर आपका स्टॉप लॉस जा रहा था। और उसके सामने आपको मिनिमम 200 पॉइंट मिले हैं। और अगर आपको सीखना है कि ये मैं कैसे डिसाइड करता हूं कि कौन सी रेंज पर आपको बाय करना चाहिए, कौन सी रेंज पर आपको सेल करना चाहिए, तो वो वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, वो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है। पर मैं कैसे टारगेट डिसाइड करता हूं वो मैं आपको वीडियो के बीच में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो में बने रहिएगा। आज हम बात करने वाले हैं 16 june के लिए, तो शुरू करते हैं Nifty 50 से। तो Nifty 50 के लिए बात करें तो यहाँ पर आपको बॉक्स के बीच में ये जो बॉक्स मैंने ड्रॉ किया है, मतलब कि 18752 और 18695 के बीच में आपको ट्रेड नहीं करना है, आपको सिर्फ वेट ही करना है ऊपर या फिर नीचे जाने का। अगर ऊपर जाता है या फिर इसके ऊपर ओपन होता है ग्रीन लाइन के ऊपर 18752 के ऊपर, तो आपको ये फर्स्ट टारगेट ये रखना है, मतलब कि 18794 और उसके ऊपर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाकर आप आगे जा सकते हैं। और नीचे की बात करें तो यहाँ पर जो रेड लाइन है बॉक्स के नीचे 18695 के नीचे अगर आता है या फिर उसके नीचे ही ओपन होता है तो आपको ये नीचे वाला टारगेट लेना है 18644। और अगर यहाँ पर इसके नीचे भी ब्रेकडाउन कर देता है तो आप नीचे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाकर जा सकते हैं। और bank Nifty में बात करें तो bank Nifty में यहाँ पर बॉक्स के अंदर आपको ट्रेड नहीं करना है, मतलब कि 43964 और 43569 के बीच में आपको ट्रेड नहीं करना है, आपको उसके अंदर सिर्फ वेट ही करना है ऊपर या फिर नीचे जाने का। अगर 43964 ऊपर जो ग्रीन लाइन है बॉक्स के ऊपर, यहाँ पर इसके ऊपर अगर आ जाता है तो आपको ये फर्स्ट टारगेट लेना है 44157 का और उसके ऊपर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाकर आप आगे जा सकते हैं। और अगर यहाँ पर नीचे ओपन होता है या फिर इसके नीचे ब्रेकडाउन कर देता है बॉक्स के नीचे, मतलब कि 43569, तो आपको यहाँ पर नीचे बियरिश ट्रेड के लिए जाना है। और बियरिश ट्रेड में यहाँ पर मैंने टारगेट नहीं दिया है क्योंकि यहाँ पर आपको हो सकता है कि बियरिश ट्रेड में बड़ा टारगेट मिल सकता है। ऊपर मैंने एक टारगेट दिया है, वहां पर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जरूर लगाइएगा अगर ऊपर ओपन होता है या फिर बॉक्स के ऊपर यहाँ पर ब्रेकआउट करता है तो। और हम बात करते हैं कि यहाँ पर जो मैंने बोला कि मैं कैसे टारगेट ढूंढता हूँ, तो आपको क्या करना है कि जो मैंने वीडियो में समझाया है, जो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है कि ये मैं रेंज कैसे निकालता हूँ, वो ही यूज करके, मतलब कि एफ आर वी पी जो है यहाँ पर वो यूज करके आपको ये 5 मिनट टाइम फ्रेम के बदले सिर्फ आपको क्या करना है, 30 मिनट टाइम फ्रेम लेना है और latest swing high swing low को कनेक्ट करना है, या फिर आपको लेटेस्ट स्विंग लो से लेकर हाई को कनेक्ट करना है। बस उसके बाद आपको जो रेंज मिलेगी वो आपका होगा टारगेट। आज के लिए इतना ही। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you.